लेकिन ये यूनिवर्सिटी का सिलेक्शन किसी नेता की इच्छा पे नहीं होगा, प्रधानमंत्री की इच्छा पे नहीं होगा, किसी मुख्यमंत्री की चिट्ठी और सिफारिश से नहीं होगा। पूरे देश की यूनिवर्सिटीज को चैलेंज रूट में निमंत्रित किया गया है। उस चैलेंज रूट में हर किसी को आना होगा, अपने सामर्थ्य को सिद्ध करना होगा और चैलेंज रूट में जो टॉप टेन प्राइवेट आएगी और टॉप टेन पब्लिक आएगी, उनका एक थर्ड पार्टी प्रोफेशनल एजेंसी के द्वारा चैलेंज रूट में सिलेक्शन होगा। और उस चैलेंज रूट में राज्य सरकारों की भी जिम्मेवारी होगी, जिस नगर में यूनिवर्सिटी होगी उनकी जिम्मेवारी होगी, जो लोग यूनिवर्सिटी चलाते होंगे उनकी जिम्मेवारी होगी, उनके इतिहास को देखा जाएगा, उनके परफॉर्मेंस को देखा जाएगा, वैश्विक स्तर पर आवश्यक बदलाव का उनका रोड मैप देखा जाएगा। और ये जो यूनिवर्सिटी टॉप टेन टेन आएगी, बीस टोटल, उनको सरकार के नियमों बंधनों से मुक्त करके एक स्वतंत्रता दी जाएगी। उनको जिस दिशा में जैसे आगे बढ़ना है बढ़ने के लिए अवसर दिया जाएगा। और इस काम के लिए पांच साल के भीतर भीतर इन यूनिवर्सिटीज को टेन थाउजेंड करोड़ रुपए, दस हजार करोड़ रुपया दिया जाएगा। ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी से कई गुना आगे है, बहुत बड़ा फैसला है और Patna University इसमें पीछे नहीं रहनी चाहिए। ये निमंत्रण देने के लिए मैं आपके पास आया और मैं आपसे आग्रह करता हूं कि Patna University आगे आए, उसकी फैकल्टी आए, आगे आए और इस महत्वपूर्ण योजना और Patna University हिंदुस्तान के आन बान शान, जो Patna की ताकत है वो विश्व के अंदर भी Patna University की ताकत बने, उसको आगे लेकर के चलने की दिशा में आप मेरे साथ चलिए। इसी एक सद्भावना के साथ मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामना। इस शताब्दी समारोह में आपने जितने संकल्प किए हैं उन सभी संकल्प को आप परिपूर्ण करें, इसी एक भावना के साथ मेरी तरफ से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।